एक बार फिर Rubina और अभिनव ने दी प्यार की मिसाल। नमस्कार, मैं हूं लीसा गंगवानी। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि अभिनव के साथ Rubina भी बैठ गई अपने घुटनों पर। तो हम आपको बता दें कि कविता जब नॉमिनेशन की प्रक्रिया के लिए पहुंची थी उस कुर्सी पे, तो उनको Bigg Boss ने ये फरमान सुना दिया कि अगर आपको सेफ होना है तो अभिनव को Rubina की क्यूटी पटूटी को साफ करके निकी को वापस गिफ्ट करते हुए घुटनों पर बैठकर उनसे माफी मांगनी होगी और कहना होगा कि निकी तुम हो सही। ऐसे में पहले तो अभिनव इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूज नजर आए, क्योंकि ये सीधे-सीधे उनकी ईगो की बात आ गई थी, उनके सेल्फ रिस्पेक्ट की बात आ गई थी, जहां पर उनको ह्यूमिलिएट होना था। और कविता भी इस बात को कहीं ना कहीं समझ रही थी कि ये बहुत ही ह्यूमिलिएशन वाली हरकत है, लेकिन अभिनव ने कर दिया इस बात से अग्री और वो लेकर आए क्यूटी पटूटी को साफ करके और उन्होंने निकी के आगे जब घुटने टेके तो पत्नी Rubina भी उनके पास आकर घुटनों के बल बैठ गई। भाई ये थी मिसाल एक शादीशुदा कपल के प्यार की। जी हाँ, अभिनव और Rubina की शादी हो चुकी है, ये किसी से छुपा नहीं है, लेकिन इन दोनों के बीच में कितना ज्यादा प्यार है ये हम लोग हर रोज देखते हैं। जहां अगर बात आई अभिनव की घुटनों पर बैठने की, तो Rubina भी उनका साथ देने घुटनों पर बैठने आ गई। वो जानती थी कि अभिनव जो कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं उनके सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए ठीक नहीं है और अभिनव को कहीं हर्ट कर सकती है, इसलिए Rubina ने इस काम में, इस टास्क के दौरान दिया अभिनव का पूरा साथ और दिखा दिया क्या होता है एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप और क्या होता है असली प्योर ट्रू लव। भाई Rubina और अभिनव के इस जेस्चर से ऑडियंसेस तो उनकी कायल होती जा रही है और एक बार फिर से ये दोनों कर रहे हैं ट्रेंड, हर जगह हर जगह दिख रही है Rubina और अभिनव के प्यार की दास्तां और कई सारे लोगों ने इन दोनों के इस बॉन्ड को अप्रिशिएट भी किया है। हम आपको बता दें कि Rubina और अभिनव दोनों ही बहुत ही स्ट्रॉन्ग कपल बनकर नजर आ रहे हैं घर के बाहर, लेकिन उससे ज्यादा उनका प्यारा सा ये रिश्ता जो है वो उभर के नजर आ रहा है घर के बाहर। जहाँ करवा चौथ पे भी सारे सभी लोग, सारी ऑडियंसेस इनके इनके कायल हो गए थे, किस तरीके से Rubina ने अभिनव के लिए रखा था फास्ट और किस तरीके से उन्होंने करवा चौथ मनाया था घर के अंदर। और अब ये जब Rubina ने अभिनव का दिया टास्क के दौरान साथ, ये फैंस को कर रहा है क्रेजी। आपका क्या कहना है इन दोनों के बॉन्ड के बारे में, इन दोनों के प्यार के बारे में जरूर लिखकर बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। साथ ही हमारा चैनल देखते रहिएगा क्योंकि ऐसी सारी अपडेट्स हम आप तक लाते रहेंगे।